दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि अगर आपके ज़मीन पर केस चल रहा हो, आपका ज़मीन पर विवाद हो, दो पक्ष यहाँ पर कोर्ट में एक ही ज़मीन के लिए गए हों, कोर्ट में सुनवाई चल रहा हो और फिर इसी बीच कोई एक पक्ष के पास ताकत है, वह बाहुबली किस्म का है और फिर अपने ताकत के दम पर वह ज़मीन किसी और को बेच देता है। यहाँ पर कोर्ट में केस चलते रहता है, लेकिन इस बात को अनदेखा करके वह ज़मीन को लालच में आकर बेच देता है कि चलो यह विवादित ज़मीन है, चलो मैं इसको बेच देता हूँ। और यहाँ पर जो खरीदने वाला होता है वह सोचता है कि चलो विवादित ज़मीन है लेकिन सस्ता में मिल रहा है, चलो मैं इसे खरीद लेता हूँ, और वह भी किसी और को कल को बेच देता है। तो फिर यहाँ पर सवाल उठता है कि अगर कोई भी विवादित ज़मीन है, कोर्ट में उसको लेकर केस चल रहा है, जंग हो रहा है, तो फिर क्या अगर उस ज़मीन को कोई बेच देता है तो यह कहाँ तक सही है, क्या यह कानूनी रूप से सही है, इस पर क्या हो सकता है। देखिए, अगर किसी भी ज़मीन को लेकर कोर्ट में सिविल सूट चल रहा है तो फिर टीपीए यानी ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के सेक्शन 52 के अनुसार आप उस ज़मीन को बेच नहीं सकते हैं। तो फिर यहाँ पर अगर सिविल सूट यानी ज़मीन का केस जब कोर्ट में चल रहा हो और फिर इसी बीच कोई भी पक्ष यहाँ पर जलसाजी करके अगर उस ज़मीन को बेच देता है तो यह सरासर गलत है, यह कानून के खिलाफ है, यहाँ पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट माना जाएगा। और यहाँ पर जो सेल करेगा, जो ज़मीन को बेचेगा, यहाँ पर उसका कोई भी मतलब नहीं है और फिर यहाँ पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट माना जाएगा और फिर यहाँ पर कोर्ट उस व्यक्ति को पनिश भी कर सकता है और यहाँ पर जो रजिस्ट्री करता है उसका कोई भी मतलब भी नहीं होता है। तो यहाँ पर आप सीधा समझ लीजिए कि जब कोर्ट में केस चल रहा हो, ज़मीन का विवाद कोर्ट में चला गया हो, तो फिर आप किसी भी ज़मीन को बेच नहीं सकते हैं जब तक कि कोर्ट का फैसला ना आ जाए। अगर आपका भी ज़मीन का विवाद कोर्ट में चल रहा है और फिर यहाँ पर जो दूसरा पक्ष है वह अधिक पावरफुल है और अगर वह उस ज़मीन को बेचता है तो फिर आप अपने वकील के माध्यम से कोर्ट में एक एप्लीकेशन लगा सकते हैं, क्योंकि कई बार कोर्ट को पता ही नहीं चलता है और वह रजिस्ट्री कर देता है, वह किसी और को बेच देता है। तो फिर आपको जैसे ही पता चलता है, भनक लगता है, आप वकील के माध्यम से कोर्ट में एप्लीकेशन दे सकते हैं। फिर कोर्ट यहाँ पर अपने ढंग से उस व्यक्ति पर एक्शन लेगा और फिर उसे जेल भी यहाँ पर जाना पड़ सकता है। क्योंकि आप सीधा सा समझ लीजिए कि जब किसी भी मामले की सुनवाई कोर्ट में चल रही हो तो फिर किसी को भी यह अधिकार नहीं है कि वह उस ज़मीन को बेच दे। यहाँ पर कोई भी अधिकारी, डीएम, सीओ, एसडीएम, कोई भी यहाँ पर बेचने का ऑर्डर नहीं दे सकते हैं, क्योंकि जब मामला कोर्ट में चला जाता है तो फिर कोर्ट ही डिसाइड करता है। दोस्तों, अगर आपका भी कोई ज़मीन का केस चल रहा हो या फिर आपका भी ज़मीन का कोई मैटर हो, आप परेशान हैं और आप चाहते हैं कि आप हमसे एडवाइज लें, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से अपना सवाल पूछ सकते हैं। लेकिन आप अपना जो कमेंट करें वह थोड़ा शॉर्ट में करें ताकि मैं कम समय में अच्छे से समझ पाऊँ। या फिर आप चाहते हैं कि मैं आपसे फ़ोन से ही बात करूं तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर पहले फॉलो कर लें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूजर नेम है Pritesh one five eight four. लेकिन अगर आप हमसे फ़ोन से बात करेंगे तो यह मेरी पेड सर्विस है। मेरी एक नॉमिनल सी फ़ी है जो कि मैं यहाँ पब्लिकली नहीं करूँगा, लेकिन उतना कोई भी व्यक्ति अफोर्ड कर सकता है। और फिर आप पेमेंट करने के बाद हमसे फ़ोन से बात कर सकते हैं। कई लोग जानना चाहते हैं कि फ़ोन से बात करने का क्या प्रोसेस है। आप पहले हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करेंगे, आप इंस्टाग्राम पर जाकर सर्च करेंगे Pritesh one five eight four तो मेरा आईडी आपको मिल जाएगा। आप हमें वहाँ पहले फॉलो करें, फिर आप हमें मैसेज करें कि आप हमसे फ़ोन से बात करना चाहते हैं। फिर मैं आपको एक क्यूआर कोड भेजूँगा और फिर आप पेमेंट करेंगे, जो कि मेरी नॉमिनल सी फ़ी है। मेरी फ़ी क्या है मेरी टीम आपको वहाँ बता देगी। फिर आप पेमेंट सक्सेसफुल करने के बाद आप उस पेमेंट का जो स्क्रीनशॉट होगा, जो रिसिप्ट होगा, आप हमें इंस्टाग्राम पर भेजेंगे। फिर आप अपना नाम, एड्रेस और आप हमसे क्या बात करना चाहते हैं, आपका क्या सवाल है, आप इंस्टाग्राम पर ही मैसेज कर दें। फिर फिर उसके बाद मेरा नंबर आपको शेयर कर दिया जाएगा। फिर आप जब भी फ्री हों आप हमें बेहिचक कॉल कर सकते हैं। और जब एक बार मेरा नंबर आपके पास चला जाएगा तो फिर आप हमसे कभी भी व्हाट्सएप पर बात करके टाइम लेकर फ्री ऑफ कॉस्ट बात कर सकते हैं। आप यूँ समझ लीजिए, एक बार आपको नॉमिनल से फ़ी देनी होगी, फिर लाइफ टाइम आप हमसे जुड़ सकते हैं, आप मेरे सर्किल का हिस्सा बन सकते हैं और लाइफ टाइम आप हमसे व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं। आपको कभी भी जीवन में कोई भी लीगल एडवाइस चाहिए तो आप हमसे फ्री ऑफ कॉस्ट फिर बात कर सकते हैं। आज के समय में सभी को कभी ना कभी कोई ना कोई लीगल एडवाइस लेना ही होता है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।